राम राम किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग? VP cow lover चैनल पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। किसान भाइयों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मैं गायों और भैंसों की एक समस्या और एक समाधान रोज़ लेकर आता हूं, जिससे हमारे किसान भाइयों का अधिक से अधिक भला हो सके। <clears throat> आज का हमारा टॉपिक रहेगा गाय भैंस की बच्चादानी में रसौली, बच्चादानी में सूजन, स्वेलिंग या गाय भैंस की बच्चादानी में इन्फेक्शन। इस समस्या के लिए आज हम आपको बहुत ही आसान उपाय बताएंगे। हमारे किसान भाई परेशान हो जाते हैं, इलाज कराते कराते मजबूर हो जाते हैं, जितने की हमारी गाय नहीं होती उससे ज़्यादा का इलाज करा लेते हैं और फिर भी वो गाय खुलकर हीट में नहीं आती है। गाय खुलकर हीट में नहीं आती है, कभी-कभी आती भी है तो अत्यधिक हीट में आ जाती है, कभी-कभी बिल्कुल हीट में नहीं आती है। तो ऐसी पोजीशन के लिए आज हम आपको बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इससे पहले जो भी हमारे नए किसान भाई हैं, जो भी हमारे नए देशवासी हैं, वो please VP cow lover channel को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक कर लीजिएगा, जिससे हमारे अधिक से अधिक किसान भाइयों का भला हो सके। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा, आपको बता दिया, फिर से एक बार रिपीट किए दे रहा हूँ, गाय भैंस की बच्चादानी में रसौली, बच्चादानी में गांठ, गाय भैंस की बच्चादानी में इन्फेक्शन, गाय खुलकर हीट में ना आना या गाय बिल्कुल हीट में ना आना या फिर अत्यधिक हीट में आ जाना, अधिक लंबे समय तक हीट में आ जाना, या फिर रिपीट ब्रीडिंग करते रहना। हमने एआई कराई, अगले महीना फिर हीट में आ गई, हमने फिर एआई करा दी, दो महीने तीन महीने के बाद फिर हीट में आ गई, तो इसको कहते हैं रिपीट ब्रीडिंग। ये इसके लिए हम आप लोगों के लिए बहुत ही आसान उपाय लेकर आए हैं किसान भाइयों। बस क्या है, मैं रोज़ कहता हूं आप लोगों से कि जितनी भी बीमारियां हैं उन सब का ट्रीटमेंट, उन सब का इलाज हमारी प्रकृति ने 50 किलोमीटर के अंदर वनस्पतियों में छुपा दिया है। अब आती है सबसे बड़ी समस्या कहाँ पर कि हम उन वनस्पतियों को खोजें कैसे, और हमारे पास पड़ोस में वनस्पतियाँ बल्कि हम लोग उनको पहचान नहीं पाते हैं कि कौन सी वनस्पति किस रोग में काम आएगी। अब ये ऐसा होता क्यों? कभी-कभी क्या होता है भाइयों कि जब पहली बार हमारी बछिया या पड़िया कोई भी एआई कराने के लिए हम जाते हैं, नया डॉक्टर होता है, वो गन क्रॉस करता है, नया डॉक्टर हो चाहे पुराना डॉक्टर हो, गन क्रॉस करते टाइम पर, क्योंकि बच्चादानी का मुंह पूरी तरीके से पहली बार में नहीं खुला होता है, उसमें जब गन क्रॉस करता है तो अंदर बच्चादानी में कहीं ना कहीं पर गन चुभ जाती है। वो तो एआई करके चला जाएगा, अगले टाइम जब आएगा हीट में आएगी तो पता चलेगा बच्चादानी में गांठ तैयार तैयार हो गई, क्योंकि उसकी गन चुभ गई थी अंदर बच्चादानी में।
पहला रीजन। अब दूसरा रीजन क्या होता है, प्रसव के समय परेशानी होती है, अधिक समय लग जाए प्रसव होने में, एक से दो दिन लग जाते हैं कभी-कभी। कभी-कभी सुबह को शुरुआत हुई और बारह एक बजे तक बच्चे को जन्म दिया, ये रीज़न हो जाता है। कभी-कभी क्या होता है, उसकी बच्चेदानी की सफाई ठीक से नहीं हो पाती है। कभी-कभी बच्चा थोड़ा सा मुंह बाहर निकलता है गर्भाशय से, वैसे ही हम पकड़कर खींचने लगते हैं, इससे उसकी बच्चादानी में चोट लग जाती है। या फिर कभी-कभी समय से पहले गर्भ गिरा जाना, दो महीने के, तीन महीने के, चार महीने के, या बिफोर टाइम वो समय से पहले ही बच्चा को गिरा दे। ऐसी सिचुएशन में क्या होता है कि हमारी बच्चादानी, गाय की बच्चादानी में जख्म हो जाते हैं, इन्फेक्शन हो जाता है और अंदर जो गंदगी होती है वो बनी रहती है, उससे एक गांठ बनकर तैयार हो जाती है जिसको हम रसौली बोलते हैं। उसी रसौली के कारण और उसी सूजन के कारण, इन्फेक्शन के कारण अगली बार गाय जो खुलकर हीट में नहीं आती है, और खुलकर हीट में आ भी जाती है तो एआई करने के बाद में वो गर्भ धारण नहीं करती है या बिल्कुल हीट में नहीं आती है। कभी-कभी क्या होता है, गाय को हम लोग जानते हैं, गाय की यानी प्रेग्नेंट गाय है और वो बच्चा देगी आगे चल करके, लेकिन इन्हीं सब कारणों के कारण उसकी बच्चादानी में वाटर भर जाता, पानी भर जाता, डॉक्टर चेक करता, उसका डीपी करता आकर के, तो वो कहता गाय तुम्हारी प्रेग्नेंट है, लेकिन वो पानी बढ़ता रहता है समय के साथ में। जब दस और बारह महीना गुजर जाते, कहते हैं हमारी गाय ने तो बच्चा ही नहीं दिया, तब पता चलता है गाय की बच्चादानी में पानी भरा हो। अब उसका एक ही सॉल्यूशन है ऑपरेशन। ऑपरेशन हम करा नहीं पाएंगे हमारे किसान भाई, वो गाय बेकार हो जाती है। तो इसलिए बहुत छोटा सा आसान सा साधन है सभी रोगों का। केवल गाय की बच्चादानी में जो पानी भरा हुआ उसको नहीं निकाल पाऊंगा, लेकिन अन्य जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, बहुत छोटा सा फार्मूला है। पचास ग्राम आंवला का जूस लेना है, आंवला पचास ग्राम आंवला का जूस लेना है, जूस मिल जाए तो, यदि आंवला का जूस नहीं मिलता तो सौ ग्राम आंवला ले लेने हैं। अब पचास ग्राम हल्दी, पिसी हुई हल्दी लेनी है, वह हल्दी आंवला के जूस में मिला देंगे या आंवला कूट करके तैयार कर लेंगे उसमें मिला देंगे। उसी में पच्चीस ग्राम शहद मिलाना है। ये हमारी हो गई है एक खुराक। दिन में दो बार ये खुराक देनी है और पाँच दिन तक खिलानी है। आपकी गाय की बच्चादानी में किसी प्रकार की समस्या नहीं रहेगी, वो समय पर हीट में आएगी, खुलकर हीट में आएगी और पहली बार में ही एआई करने के बाद में वो प्रेग्नेंट हो जाएगी, गर्भ धारण कर लेगी। दूसरी मेन चीज़, सभी किसान भाइयों से विशेष निवेदन है कि जितने भी आपके पशु हैं, गाय, भैंस, बाछा, बछिया, पड़रा, पड़िया, उन सभी को आप पचास ग्राम नमक पर डे खिलाइएगा। सभी के लिए आवश्यक है ये। यदि आप 50 ग्राम नमक अपने पशु को डेली देते हैं तो 50 परसेंट बीमारियाँ उसमें नहीं होंगी और ख़ासकर तो उसके जो टिक्स होती हैं, किलनी होती हैं, वो नहीं हो पाएंगी। तो इसलिए आप नमक का विशेष ध्यान रखिएगा और जो भी हमने बातें बताई हैं उनका ध्यान रखिएगा। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और फिर मिलते हैं कल हम अगली नई वीडियो के साथ में और नई समस्या, नए समाधान के साथ में। तब तक के लिए जय राम जी की।